हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आज के शानदार वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे डांस करा जाए। अब आप सभी सोच रहे होंगे सर डांस, बिल्कुल सही सुन रहे हैं बेटू। जब आप डांस करेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा कंसेप्ट समझ में आएगा कि इमेज फॉर्मेशन बाय लेंसेज कैसे होता है, कि भैया कहां पर ऑब्जेक्ट हो तो कहां पर इमेज बनना चाहिए। So as you can see here, let's dance. तो एक डांस स्टेप आपको याद रखना है। So are you all are excited and energetic to know this concept कि यार सर फटाफट से बताइए हम कैसे याद रख सकते हैं। जो चीज आप लर्न किया करते थे, कंफ्यूज हो जाया करते थे, उसको हम एक बहुत ही सिंपल से डांस स्टेप के साथ क्लियर करने वाले हैं। और अगर आपने मिरर्स वाला वीडियो नहीं देखा है, है ना, मिरर्स में भी हमने एक डांस स्टेप देखा था, तो फटाफट से सर्च करके उसको भी देख लीजिए ताकि मिरर्स वाला कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए और लेंस वाला वीडियो हम इस वीडियो में पूरा पूरा बहुत अच्छे से क्लियर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो जो डांस स्टेप आपको सीखना है, डांस आपको करना है, बहुत ज्यादा टफ डांस स्टेप नहीं है, है ना चिंगू। तो image formation by lens, lens के लिए आप क्या करेंगे, आप दोनों हाथों को इस तरीके से ऐसे, समझ रहे हो आप, या तो ऐसा कर दीजिए या तो आप ऐसा कर दीजिए, दोनों में से कोई भी। सो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट आपको क्या बताता है, जैसे ये एरो है, एरो मींस आपको अपने हाथों को इस तरीके से ध्यान रखना, माइंड में एक सेट, माइंड सेट होना चाहिए कि कुछ ऐसा है। इसका मतलब कि जिधर ऑब्जेक्ट जाना है उधर ही इमेज जाएगा, है ना। मिरर वाला डांस स्टेप अगर आपको याद है तो मिरर में ऐसा करा था, ऑपोजिट। इसमें आपका डांस स्टेप है एक ही तरफ, है ना। तो जिधर आपका ऑब्जेक्ट जाएगा उधर ही आपका इमेज जाएगा। सो यूं भी कर सकते हो, यूं भी कर सकते हो, बढ़िया। और शुरू करते हैं हमारे पहले, पहले लेंस से, और वो है आपका कॉन्वेक्स लेंस। ये आपका कॉन्वेक्स लेंस हो गया। अब हम सब जानते हैं कि यार कॉन्वेक्स लेंस में या फिर कॉन्केव लेंस में दो दो फोकस होते हैं, एक सेकेंडरी फोकस और एक प्राइमरी फोकस, करेक्ट। तो ये आपका पोल बोल दीजिए या फिर ऑप्टिकल सेंटर बोल दीजिए। इधर की तरफ आपने मान लिया कि यार इधर आपका ऑब्जेक्ट होगा तो ये आपका नेगेटिव साइड हो जाएगा, ये आपका पॉजिटिव साइड हो जाएगा। जब भी आप ऑब्जेक्ट इधर रखेंगे तो ये नेगेटिव हो गया और जिधर रेज आएंगी ये आपका पॉजिटिव हो जाएगा, साइन कन्वेंशन से। क्लियर है? तो ऑब्जेक्ट साइड नेगेटिव, इधर की तरफ जिधर रेज आएंगी वो चीज पॉजिटिव। अच्छा, तो ये माइनस इंफिनिटी हुआ। इसका जो इमेज बनता है वो सेकेंडरी फोकस पर बनता है। वी ऑल नो that कि rays coming parallel to the principal axis after getting refracted by lenses, है ना, या फिर after getting refracted by lens will meet at a point is known as secondary focus. इसका सेकेंडरी फोकस इधर होता है, करेक्ट है। तो ये आपका हो गया माइनस इंफिनिटी, ये two F one, this is your primary focus F one, this is pole और optical centre, secondary focus, two times of secondary focus और पॉजिटिव का इंफिनिटी। ठीक है, चलिए टेबल पर आते हैं तो हम देखेंगे कि यार कहां कहां ऑब्जेक्ट होगा तो उसका इमेज कहां कहां बनेगा। सर अगर ऑब्जेक्ट यहां होगा तो कहां बनेगा, यहां होगा तो कहां बनेगा। सो कंफ्यूजन बिल्कुल दूर करेंगे, समझते हैं। तो माइनस इंफिनिटी पर जब आपका ऑब्जेक्ट है, माइनस इंफिनिटी पर जब आपका ऑब्जेक्ट है, यहां पर इसका इमेज कहां पर बने, कहां पर बनेगा, सेकेंडरी फोकस पर। सबसे पहले जो डेफिनेशन होती है फोकस की वो आपको याद रखनी है, और सेकेंडरी फोकस पर बनता है तो माइनस इन्फिनिटी का सेकेंडरी फोकस पर बनेगा। तो सबसे पहले अपने टेबल में क्या लिख दिया, माइनस इन्फिनिटी का सेकेंडरी फोकस पर। क्लियर है। अब डांस स्टेप को दिमाग में रखना है भैया, है ना। अब आपका ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट जो है वो इधर की तरफ चलेगा, यहां पर पहुंचेगा, तो इमेज भी आपको इधर ही चलानी है। ऐसा देखो मेरे हाथों को देखना भैया, है ना, ऐसे ऑब्जेक्ट यहां से यहां आया, इमेज यहां से यहां जाएगा, तो जिधर ऑब्जेक्ट जा रहा है उधर ही इमेज जा रहा है। क्या डांस स्टेप कर पा रहे हो? फटाफट से एक बार डांस स्टेप कर ले, सोच लें। तो इधर से इधर ऑब्जेक्ट आया तो इधर से इधर इमेज जाएगा। तो ऑब्जेक्ट अगर माइनस इन्फिनिटी से टू एफ वन है तो इमेज एफ टू से टू एफ टू है, तो ये आपका आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से टू एफ वन है तो ये आपका एफ टू से टू एफ टू की तरफ जाएगा। जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट इधर टू एफ वन पर पहुंचेगा, इमेज भी टू एफ टू पर पहुंच जाएगा, है ना, टू एफ टू पर पहुंच जाएगा। टू एफ वन पर ऑब्जेक्ट पहुंचा, टू एफ टू पर इमेज पहुंचा। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो अब यहां पर ऑब्जेक्ट है, यहां पर इमेज है। अब आपका टू एफ वन से एफ वन की तरफ चल रहा है, तो ये भी आपका टू एफ टू से इंफिनिटी की तरफ चलेगा। अरे बोलो मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है यार? तो ये क्या हो जाएगा, टू एफ टू से इंफिनिटी की तरफ चलेगा। जैसे ही एफ वन पर पहुंचोगे, जैसे ही एफ वन पर यहां से यहां पहुंचे तो ये भाई साहब भी यहां से यहां पहुंच जाएंगे, तो ये हो जाएगा आपका इंफिनिटी पर। ओके, उसके बाद यहां पर देखें अब, अब जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट यहां पर पहुंचा, इमेज यहां पर पहुंच चुका है। तो अब जब आप F1 से पोल पर पहुंचे, F1 से पोल पर पहुंचे, पोल जो है आपका वो लास्ट स्टेशन है। पोल पर कोई भी पहुंच गया तो दूसरे को भी पोल पर आना पड़ेगा, है कि नहीं भैया? पोल आपका लास्ट है, ऑप्टिकल सेंटर आपका लास्ट है, तो ऑब्जेक्ट यहां पर तो इमेज यहां पर, तो ऑब्जेक्ट यहां से यहां पर आया, ऑब्जेक्ट यहां से यहां पर आया, तो इमेज का रास्ता, इमेज इधर से रास्ता पकड़ेगा, ये भी यहां पर पहुंच जाएगा। तो सिंपल सा फंडा है, F1 से P, तो ये इधर माइनस इंफिनिटी से P पर, है ना, माइनस इंफिनिटी से P पर। इधर जब रास्ता खत्म हो गया इमेज के लिए तो इमेज इधर से, अब फाइनल क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका पोल पर पहुंच चुका था तो इमेज को भी पोल पर आना पड़ेगा, तो ये यहां से यहां तक बनता है। कितना आसान है। तो केवल एक बात, सेम डायरेक्शन, एक डांस स्टेप, वहां से आपने ये टेबल बना ली बहुत इजीली, ठीक है। This nature के भी हम बात करेंगे, रियल इन्वर्टेड बड़ा छोटा, उल्टा सीधा इन्वर्टेड डायरेक्ट, है ना, अभी हम उस पर भी चर्चा करने वाले हैं। चलिए अब आप मुझे बताइए, सेकंड अगर अपन बात करें कॉन्केव लेंस की, किसकी? कॉन्केव लेंस की। तो कॉन्केव लेंस आपको ऐसा दिखता है। अच्छा, इधर की तरफ आपने ऑब्जेक्ट को माना तो ऑब्जेक्ट साइड वाला नेगेटिव, इधर से इधर रेज आएंगी तो ये साइड आपकी हो गई पॉजिटिव, है ना। अच्छा, इसका जो सेकेंडरी फोकस होता है वो इधर की तरफ होता है, इसका जो सेकेंडरी फोकस होता है वो क्या होता है, इधर की तरफ होता है। ये जो लेंस है आपका कॉन्केव लेंस, इसका सेकेंडरी फोकस इसकी तरफ होगा, जबकि कॉन्केव में याद रखना, कॉन्केव में जो है वो इधर है, जबकि कॉन्वेक्स लेंस में, कॉन्वेक्स लेंस में जो आपका सेकेंडरी फोकस था वो आगे था, है ना। ये बात हमें बहुत अच्छे से पता है by the definition of focus. Very good. एक बार मैं फिर भी क्लियर कर देता हूं बच्चों, ये जो आपका है, है ना, माइनस इंफिनिटी पे, तो इसका जो सेकेंडरी फोकस होता है वो इधर होता है। और अगर मैं बात करूं कॉन्केव की, तो जो इसका सेकेंडरी फोकस होगा वो आपका इस डायरेक्शन में ही होता है, इस डायरेक्शन में ही होता है। क्लियर है? तो ये आपका हो गया माइनस इन्फिनिटी, ये होगा टू एफ टू, ये होगा एफ टू, ये आपका पोल या ऑप्टिकल सेंटर, ये आपका फोकस एफ वन है, ये टू एफ वन इंफिनिटी। तो दिमाग में रखना है, कॉन्वेक्स लेंस है सेकेंडरी फोकस उधर की तरफ, कॉन्केव लेंस है सेकेंडरी फोकस इधर की तरफ। अच्छा सवाल भी बनता है यहां से। चलिए अब बनाते हैं टेबल। तो सबसे पहले जब आपका ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर होगा इधर की तरफ, तो सारी रेज जो पैरेलल आएंगी आफ्टर गेटिंग रिफ्लेक्टेड कहां पर मिलती हैं या मिलते हुए लगती हैं? सेकेंडरी फोकस पर, नॉट प्राइमरी, सेकेंडरी फोकस पर। तो हमने बोला कि यार जब ऑब्जेक्ट यहां होगा तो इसका इमेज इधर बनता है, सेकेंडरी फोकस इसका इधर। इसलिए मैं बार बार उस बात को आपको रिपीट कर रहा था कि इसका सेकेंडरी फोकस इधर होता है। तो ऑब्जेक्ट यहां होगा तो इमेज यहां आएगा। उसके बाद वही डांस स्टेप आपका, आपका डांस स्टेप। तो यहां पर ऑब्जेक्ट तो इमेज F2 पर, ओके, माइनस इंफिनिटी पर अगर है तो इमेज आ जाएगा F2 पर, इमेज आएगा F2 पर। अच्छा, अब जब आपने बोला कि यार ऑब्जेक्ट यहां है तो इमेज यहां है, अब ने, अब जब आप देखोगे, अब ऑब्जेक्ट जब आगे बढ़ेगा तो इमेज भी आगे बढ़ेगा। तो जैसे ही पोल पर पहुंच गया, पोल की बड़ी खास बात है, कोई भी एक पोल पर तो दूसरे को पोल पे आना पड़ेगा। तो आपने बोला कि अच्छा इमेज यहां पर पहुंचने जा रहा है, तो आप माइनस इंफिनिटी से पोल के बीच में कहीं पर भी ऑब्जेक्ट रख दो, इमेज आपका F2 से पोल ही जाएगा। तो आप ऐसा देखो, ट्रrrr, दोनों ऐसा पहुंच जाएगा। सेम डायरेक्शन में चलाना है तो माइनस इंफिनिटी से पोल, ये आपका F2 से पोल जाएगा, F2 से पोल जाएगा। बोलो बात चमकी कि नहीं चमकी यार? तो ये था आपका लोकेशन ऑफ इमेजेस कि यार कहां कहां पर इमेज बनने वाली है। अब बात करें अगर अपन नेचर की, तो नेचर के लिए फटाफट से इस कंसेप्ट को देखेंगे। जो मैग्निफिकेशन होता है लेंस के लिए, याद रखना है, क्या करना है, याद रखना है, है ना। अच्छा, तो अब जो आपका मैग्निफिकेशन होता है for nature of image, magnification जो होता है that is v by u, v by u, v is coordinate of image, u is coordinate of object. कसम है मोहब्बत की, आपको इसे जब भी यूज करना है साइन के साथ यूज करना है, बिना साइन यूज करोगे फिर गलत आएगा, है ना। तो साइन के साथ यूज करना है, नेगेटिव पॉजिटिव साथ में डाल के देखना है। अच्छा, अगर वैल्यू ऑफ एम, वैल्यू मैं क्या बोल रहा हूं, एक से बड़ा है या एक से छोटा है, मैं पॉजिटिव नेगेटिव नहीं देख रहा अभी, मैं देख रहा हूं मैग्नीट्यूड। एक से बड़ा है तो लार्ज, एक से छोटा होगा तो स्मॉल, एक के बराबर होगा तो सेम साइज, है ना। अच्छा, तो जो आपका एक से बड़ा एम आया तो लार्ज इमेज बनेगा, एक से छोटा आया तो स्मॉल इमेज बनेगा, एक के बराबर आया तो same size of object, object और इमेज एक जैसा होगा। एम अगर नेगेटिव होगा तो इमेज इन्वर्टेड होगा, उल्टा, ऑब्जेक्ट जैसा होगा उसका उल्टा इमेज होगा। एम अगर पॉजिटिव होगा तो जैसा ऑब्जेक्ट है वैसा ही इमेज बनेगा, इरेक्ट, सीधा। और जो केसेस अपन ने लिखे हैं, जो जो अपन ने ऑब्जेक्ट अलग अलग जगह पर रखे हैं, इन केसेस में, इन्हीं केसेस में अगर मान लीजिए फिर से वही बात, एम अगर नेगेटिव, अगर एम नेगेटिव तो रियल, एम अगर पॉजिटिव तो वर्चुअल, एम अगर नेगेटिव तो रियल, एम अगर पॉजिटिव तो वर्चुअल, फॉर मेंशन केसेस, ठीक है। चलो, तो सर ये तो बहुत आसान है, डांस स्टेप की हेल्प से अपन ने बहुत इजीली लिख दिया, और कोई भी एक अगर पोल पे पहुंच गया तो दूसरे को भी पोल पे आना पड़ेगा। बोलो मजा आ रहा है कि नहीं यार, है ना, बिल्कुल बिंदास मजा आ रहा होगा। और मजा आ रहा है तो भैया लाइक जरूर करना है वीडियो को और दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। तो क्या आप तैयार हैं मैग्निफिकेशन देखने के लिए? चलिए, तो सबसे पहले हम बात करें हमारे कॉन्वेक्स लेंस की, कॉन्वेक्स लेंस की, ठीक है। तो अब देखें माइनस इंफिनिटी पर जब ये है तो F2 पर इमेज बन रहा है, ठीक है। अच्छा, ऑब्जेक्ट है आपका यहां पर, इमेज बनेगा आपका यहां पर, तो ये हो गया आपका V, ये हो गया आपका U। अब आप ही मुझे बताओ यार, U बड़ा है कि V? U बड़ा है यहां से यहां तक, V तो आपका ये रहा इतना छोटू सा। तो अब जब आप इसको लिखेंगे, V क्या है छोटू, U क्या है बहुत बड़ा, तो क्या बनेगा वेरी स्मॉल, वेरी स्मॉल, क्योंकि आपका जो M है वो एक से छोटा आ रहा है, U बहुत बड़ा है, V छोटा है, नीचे बड़ा होगा तो M एक से छोटा आएगा, बहुत छोटा आएगा, स्मॉल। अच्छा, अब V और U के साइन को देखते हैं। V आपका इधर आया, इधर की तरफ बन रहा है इमेज, V इधर मतलब पॉजिटिव, इधर की तरफ positive, V positive U negative. तो आपका अगर V positive है, U negative है, तो अल्टीमेटली नेगेटिव आएगा। नेगेटिव आने का मतलब इन्वर्टेड बनेगा, रियल भी बनेगा, इन्वर्टेड और रियल, खत्म।
अच्छा, माइनस इंफिनिटी से टू एफ वन, तो ये एफ टू से टू एफ टू, अच्छा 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 अच्छा, माइनस इंफिनिटी से यहां तक, मतलब ऑब्जेक्ट कहीं यहां है, तो देखो यू यहां होगा, पोल से लेके यहां तक, इमेज कहां पर है, इनके बीच में बनेगा, तो v होगा यहां से यहां तक कहीं पर। तो फिर से देखो v छोटा होगा, u बड़ा होगा, v छोटा u बड़ा, एक से छोटा आएगा m, मैग्निफिकेशन क्या आएगा, v by u, u बड़ा है तो स्मॉल इमेज बनेगा। अच्छा, अगर मैं बोलूं इधर की तरफ इमेज आ रहा है, देखो इधर की तरफ आ रहा है ना इमेज, तो इधर की तरफ मतलब पॉजिटिव साइड, v पॉजिटिव है, u इधर है मतलब नेगेटिव है, तो ultimately v positive u negative, इसका मतलब इन्वर्टेड भी है और साथ में रियल भी होगा। अरे यार कितनी आसान सी बात है, मक्खन। तो ऐसे ही अब देखो टू एफ वन का टू एफ टू पर बन रहा है, देखो इधर की तरफ ये आपका इधर टू एफ वन पर ऑब्जेक्ट आया, जैसे यहां पर आया इमेज आपका यहां पर पहुंच गया। तो एक्चुअली ये जो लेंथ होती है, चाहे टू एफ वन, अगर मैं लेंथ की बात करूं, यहां से यहां तक और यहां से यहां तक बराबर है, एफ वन और एफ टू बराबर होते हैं लेंथ में, सेकेंडरी फोकस और प्राइमरी फोकस अलग अलग है, लेकिन जो लेंथ है वो बराबर है। तो टू एफ वन और टू एफ टू बराबर, मतलब जितना v है उतना u है, जितना v है उतना u है, v और u बराबर, अगर v और u बराबर आएंगे तो कट जाएंगे, कट कट, एक आएगा एक आएगा, इसका मतलब सेम साइज, क्या आएगा, सेम साइज। फिर से देखोगे तो यार इमेज आपका इधर बन रहा है, तो v आपका पॉजिटिव, u आपका नेगेटिव, अल्टीमेटली नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब इन्वर्टेड और रियल। तो क्या हम आगे वाले बॉक्सेस भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं, बिल्कुल डांस स्टेप के साथ, कंसेप्ट के साथ। अच्छा, अगले लेंस की बात करूं तो यहां पर दो केसेस हैं। माइनस इंफिनिटी का बन रहा है F2 पर, सेकेंडरी फोकस पर बनता है, याद रखेंगे। तो यहां का बन रहा है यहां पर, यहां का बन रहा है यहां पर, ऑब्जेक्ट यहां से लेके यहां, इमेज यहां से लेके यहां, u बड़ा है v से, u बड़ा है v से मतलब छोटा आएगा। अच्छा, छोटा आएगा मतलब वेरी स्मॉल, भैया वेरी स्मॉल, u आपका इंफिनिटी है माइनस का। अच्छा, इस बार जब आपने देखा तो इमेज भी इधर ही बना, इस, इस वाले फोकस पर बना, सेकेंडरी फोकस पर, और ऑब्जेक्ट भी इधर है, तो मतलब v भी नेगेटिव, u भी नेगेटिव, दोनों अगर नेगेटिव नेगेटिव होंगे तो कट के पॉजिटिव आएगा, वैल्यू पॉजिटिव आएगा मतलब इरेक्ट बनेगा, वैल्यू पॉजिटिव आएगा मतलब वर्चुअल इमेज बनेगा, वर्चुअल इमेज बनेगा। अच्छा, नेक्स्ट माइनस इंफिनिटी से पोल तक, माइनस इंफिनिटी से लेके पोल तक इतना बड़ा सेगमेंट, ये F2 से लेके पोल तक छोटा सेगमेंट, फिर से u बड़ा है, u बड़ा है मतलब मैग्निफिकेशन जो है v बाई u, u बड़ा है इसका मतलब ये भी एक से छोटा आएगा, मतलब इमेज स्मॉल बनेगा। M जो है क्योंकि u बड़ा है, नीचे बड़ा है तो m छोटा आएगा एक से, तो ये आपका स्मॉल इमेज होगा। अच्छा, अब आपने देखा कि यार इमेज भी आपका P से F2 मतलब इसके बीच में ही है, ऑब्जेक्ट भी आपका P से इधर की तरफ, मतलब दोनों इधर ही हैं यार, जिधर इमेज है उधर ही ऑब्जेक्ट है, नेगेटिव साइड में ही है दोनों। अगर नेगेटिव साइड में है तो नेगेटिव नेगेटिव कर जाएंगे, पॉजिटिव बच जाएगा, इरेक्ट बनेगा और वर्चुअल बनेगा बाय द कॉन्सेप्ट। बोलो यार, फील आया, मजा आया, कितनी आसानी से हमने डांस के साथ और एक छोटे से कंसेप्ट के साथ सारा जो नेचर और जो लोकेशन ऑफ इमेजेस हैं लेंसेज की हेल्प से पूरा का पूरा बढ़िया से देखा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो जरूर से इसको लाइक करना है, लाइक करना नहीं भूलें, और इसको जितना फैला सको फैलाओ अपने दोस्तों के साथ, जिसको आपको नया कंसेप्ट बताने की जरूरत लग रही है कि यार देख कितनी आसानी से अपन ने इस कंसेप्ट को समझा, तो जरूर से आप इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ, और अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताना कि सर नेक्स्ट वीडियो कुछ इसका मुझे सर ट्रिक बताइए, ये मुझे याद करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है, तो जरूर से आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। So meet you soon in the next video. So take care, keep practicing, bye bye.